बाजपा के राश्चा दिप्ष अमिशा आज बिहार और उत्तर प्रदेश के दौरे में हैं पटना एरपोर्ट के उपमुखे मंत्री शुशुल कुमार मोधी के साथ वे सीता मड़ी पहुंचे जहां उन्होंने जनता दल युनाइट प्रत्याशी शुनील पिंटू के लिए चुनावी सभा को संबोधित किया अपने संबोधन की शुरुवात शाह ने मा सीता की धर्ती को नमन करके की जिसके बाद उन्होंने मन से सियासी तीट से लाए अमिशा ने कहा कि देश में पूरफ पच्चिम उत्तर दक्षिन सब जगा मोधी मोधी के नारे सुनाई दे रह हैं जो हर तीसरे चौते मैंने चुट्टी लेकर चले जाते हैं और उनकी मा भी ढूंती रह जाती है कि बेटा कहा गया शाने लालू यादो पर तंच कस्तवे कहा कि जब लालू राबडी का और राहुल बाबा के परिवार का शाशन चलता था तब गरीब इलाज कराने के ल होना चाहिए कि चाहते हैं कश्मीर भारत से अलग हो जाए अगर कभी हमारी सरकार ना भी रही तो भी जब तक भाच्पा के एक विकार्यकरता के शरीर में जान है तब तक कश्मीर को भारत से कोई अलग नहीं कर सकता हमारे देश के प्रधान मंद्री स्री नरेंद्र मोधी ने पांच साल में ऐसा सासन किया जिसकी देश सतर साल से राग देख रहा तेश राग देख रहा था किये कैसा विक्ति आए जो अपने लिए न जिता हो देश के करोडों गरीबों के लिए जिता हो ऐसा विक्ति आए और प्रधान मंत्री दिया रिखो सुसिलडी ने कहा अधक परीश्रम करने वाले प्रधान मंत्री है मैं 20 साल से लगातार उनको देख रहा हूँ गुज्रात के मुख्य मंत्री बने तब से लेकर आज तक एक भी चुक्ति ने ली है एक भी चुक्ति ने और मित्रों दूसरी और गट बंदन के नेता है राहूल बाबा दो तीन महिने में छुक्ती लेकर चले जाते है और चले ऐसे जाते है मा भी ढूमते उए रह जाती है मित्रों कहां चला गया मिलता नहीं है बेल आइकोन के दबाई